सच्चा बालक। एक दिन विद्यालय में गणित के अध्यापक ने कक्षा के बालकों को गणित के प्रश्न घर से हल करके लाने के लिए दिए। प्रश्न बहुत कठिन थे, उन्हें हल करना आसान न था। अगले दिन गणित की कक्षा में अध्यापक ने कहा, जो बच्चे प्रश्न हल करके लाए हैं, वह हाथ उठाएँ। लेकिन किसी भी विद्यार्थी ने हाथ ऊपर नहीं उठाया, क्योंकि प्रश्न काफ़ी कठिन थे। कोई भी बालक प्रश्न हल नहीं कर पाया था। अधिकतर विद्यार्थी एक या दो प्रश्न ही हल कर लाए थे। उन सब में केवल एक ही बालक था, जिसने अपना हाथ ऊपर उठाया। अध्यापक को बालकों से बहुत निराशा हुई, परंतु उन्हें खुशी इस बात की भी थी कि कोई बालक मेहनत से इतने कठिन प्रश्न हल करके लाया है। उन्हें इस बालक पर बहुत गर्व हुआ। अध्यापक ने उसे पास बुलाया व सिर पर हाथ फेरते हुए कहा, देखो कितना अच्छा बालक है, जिसने सभी प्रश्न हल किए हैं अपनी बुद्धिमानी व परिश्रम से। तुम सभी को इससे कुछ सीखना चाहिए कि कैसे अपना काम समय पर व मेहनत से करना चाहिए। अध्यापक बालक की तारीफ़ कर ही रहे थे कि अचानक बालक फूट फूट कर रोने लगा। अध्यापक समझ नहीं सके कि बालक क्यों रो रहा है। वे तो उसकी प्रशंसा कर रहे थे। सभी बालक भी आश्चर्य से उसकी ओर देखने लगे। अध्यापक ने पहले बालक को चुप कराया। वह प्यार से बोले, तुम क्यों रो रहे हो? तुम तो अपना गृह कार्य करके लाए हो। वह तुम्हारे सभी प्रश्न सही हैं, फिर तुम क्यों रो रहे हो? यह सुनकर बालक और भी ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। उसका ये अजीब व्यवहार देखकर अध्यापक को और आश्चर्य हुआ। वे असहज और परेशान हो उठे। उन्होंने बालक से पूछा, तुम बताते क्यों नहीं कि रो क्यों रहे हो? तुम तो कक्षा के सबसे होशियार बच्चे हो। तुम्हारा स्थान तो कक्षा में सब बालकों से पहला स्थान है। बालक ने रोते हुए अध्यापक चरण पकड़ लिए और बोला, मास्टर जी, यह सच है कि मैं अपना काम करके लाया हूँ। वह मेरे सभी प्रश्नों के उत्तर भी सही हैं, परंतु मैंने सभी प्रश्न हल नहीं किए हैं। ये सभी प्रश्न हल करने के लिए मेरे भाई ने मेरी सहायता की थी। मुझे तो कुछ प्रश्न समझ भी नहीं आए थे। मैं इस तारीफ़ व प्रशंसा के लायक नहीं हूँ। मुझे बहुत दुख हो रहा है। बालक की इस बात को सुनकर व सच जानकर अध्यापक ने उसको गले लगा लिया। उन्होंने सभी बच्चों से कहा, बच्चों, देखा तुमने, यह बालक कितना सच्चा व ईमानदार है, इसे सच्चाई से कितना प्यार है। यह बड़ा होकर बहुत सम्मान पाएगा तथा अपना और अपने देश का नाम ऊँचा करेगा। सभी इसे अपना आदर्श मानेंगे। सच बोलने से हमारे व्यक्तित्व में एक नई ऊर्जा उत्पन्न होती है, वह बहुत सम्मान भी प्राप्त होता है, परंतु झूठ बोलने वाला सदैव दुखी रहता है। उसकी वाणी में भी कोई ओज नहीं रहता है और ना ही उसे कोई सम्मान प्राप्त होता है। इसीलिए हमेशा सच बोलना चाहिए। बच्चों, क्या आप जानते हैं यह बालक कौन था? यह बालक था गोपाल कृष्ण गोखले। ये बड़े होकर देश के एक महान नेता बने। महात्मा गांधी गोखले को अपना राजनीतिक गुरु मानते थे। गोपाल कृष्ण गोखले ने देश की स्वतंत्रता में अपना अहम योगदान दिया। गोखले सत्य के कारण ही महान कहलाए।